तो स्मैकडाउन के बाद दुनिया का सबसे बड़ा सवाल ये कि WWE के अंदर काफी ज्यादा जल्दी रिडल वर्सेस Roman Reigns का मैच होगा। So hello everyone and welcome back to new video. Recently SmackDown के शो के अंदर हमारे ट्राइबल चीफ के ऊपर हल्ला बोल कर दे रिडल ने, उनके मुंह पे सीधा मारे घुटना। I mean tribal chief से पंगे कौन लेना चाहते हैं, लेकिन भैया रिडल ने पंगे लिए। तब से फैंस के मन में एक बहुत ही बड़ा डाउट है, वो ये क्या जो WWE है वो काफी ज्यादा जल्दी प्लान कर रही है रिडल वर्सेस Roman Reigns का मैच, और वो भी अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप के लिए। प्लस अगला जो BROCK LESNAR है वो भी WWE को लगे सर है, फाइनली मिल चुका है। और जो नाम आया सामने सुन के फॉर श्योर हो जाओगे सरप्राइज। और बात करने वाले हैं जॉन सीना के बारे में भी, जो कि तगड़े वे में होते हैं ट्रेंड रिसेंटली स्मैकडाउन के रेफरेंस के बाद। So without wasting any time let's begin this video. शुरू करते हैं वीडियो को एक क्विक अपडेट के साथ में। इस बारे जुड़ी है मैड कैप मॉस के बारे में, और मैड कैप मॉस को लेकर रिसेंट टाइम में कुछ बड़ी अपडेट्स आ चुकी हैं सामने। हमने देखा रिसेंटली स्मैकडाउन के शो के अंदर जो बैरन कॉर्बन हमारे हैप्पी कॉर्बन है वो Andre the Giant Memorial Battle Royal की ट्रॉफी को यूज करते हैं और भैया उससे अटैक करते हुए नजर आते हैं मैड कैप मॉस के ऊपर। स्टील चेयर का भी वो यहाँ पर करते हैं यूज। और होता है कि जो WWE स्मैकडाउन के खत्म होने के बाद मैड कैप मॉस को लेकर एक बड़ी अपडेट देती हुई नजर आती है अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट के थ्रू। उसका स्क्रीनशॉट आप लोग देख पा रहे होंगे। और WWE बात मेंशन करती है रिसेंट टाइम में जो मैड कैप मॉस है उन्हें ट्रांसपोर्ट कर देंगे लोकल मेडिकल फैसिलिटी के अंदर। और फिलहाल क्या कुछ उनका स्टेटस है ये बातें क्लियर नहीं, लेकिन जैसी मेडिकल फैसिलिटी से एक बार फिर से वापस आएंगे या फिर उनकी जो रिपोर्ट आएगी सामने तब और एडिशनल डिटेल्स रिवील होंगी क्या मैड कैप मॉस को कोई सीरियस इंजरी हुई है या फिर नहीं। मुझे ऐसा लग रहा है जो WWE है इन दोनों का फाइनल मैच हेल इन अ सेल के अंदर दिखाएगी। पता नहीं भैया WWE स्पीड को कितना ज्यादा घसीटने वाली है। बाय the way आज की जो हमारी नेक्स्ट अपडेट है वो इस बार जुड़ी है former WWE champion the beast the conqueror Brock Lesnar के बारे में। और फाइनली WWE को मिल चुका है उनका अगला BROCK LESNAR, और नाम पता वो क्या है, वो और कोई नहीं बल्कि हमारे head of the table tribal chief Roman Reigns है। एकदम सही सुन रहे हो, रिसेंट टाइम में जो वाली अपडेट है वो आती है डेव मेल्जर की तरफ से सामने। और डेव मेल्जर ये बात कंफर्म करते हैं जो WWE है एक तरह की उनकी अब जो मेंटालिटी वो ये बन चुकी है कि Roman Reigns उनके अगले BROCK LESNAR है। यहाँ पर मेंशन ये नहीं कि भैया रोमन रिप्लेस कर रहे हैं ब्रॉक को, बल्कि यहाँ पर मतलब इसका कहने का ये है कि जो Roman Reigns है अब उनकी बुकिंग या फिर WWE के अंदर उनका जो कैरेक्टर है BROCK LESNAR वाला बन चुका है। पहले जो लेसनर कैरेक्टर वो क्या था, आता डिस्ट्रॉय करता सामने वाले की ऐसी तैसी करता, चैंपियन बना रहता और लिमिटेड डेट्स के ऊपर अपनी अपीयरेंस करता हुआ नजर आता। और बताया जा रहा है जो WWE वो रोमन को भी इसी तरीके से देख रही है, एक ऐसा चैंपियन जो कि आता है सामने वाले की ऐसी तैसी करता है और सिर्फ लिमिटेड शोज के ऊपर अपीयर होता हुआ नजर आता है। तो ओवरऑल जो WWE है अब उनका जो अगला प्लान होगा Roman Reigns को लेकर वो ये कि वो उन्हें अगले BROCK LESNAR की तरह बिल्ड करते हुए नजर आए, डोमिनेशन वाला Roman Reigns अब आपको WWE के अंदर और ज्यादा दिखाई देगा। पहले गॉड मोड ऑलरेडी एक्टिवेटेड है, लेकिन अब जो गॉड मोड का इंटू टू पार्ट है वो WWE के अंदर काफी जल्दी आपको दिखाई देगा जब Roman Reigns WWE के अंदर अपनी अलग लेवल की डोमिनेशन कंटिन्यू करेंगे। और हाँ WWE से You know एक जो मेरे हिसाब से सिंगल फायदा होगा वो ये कि अगर उन्हें रोमन वर्सेस रॉक के मैच तक रेसलमेनिया 39 तक रोमन के पास से चैंपियनशिप नहीं ले जानी है तो भैया पीपीवी को स्किप करना है, WWE के पास एक लौता ऑप्शन बनता है, तभी जाके जो WWE है रेसलमेनिया 39 तक ये चीजें पॉसिबल कर पाएगी। लेकिन इसको लेकर आपका क्या ओपिनियन है? अब जो WWE जब सोच रही है Roman Reigns को अगला BROCK LESNAR बनाने के लिए। बाय the way आज की जो हमारी नेक्स्ट अपडेट है वो इस बार जुड़ी है Cenation leader 16 time world champion पुपुरुपु JOHN CENA के बारे में। वेल हमने देखा रिसेंटली स्मैकडाउन की शो के अंदर हमारे 16 time world champion John Cena का रेफरेंस होता है, मेंशन होता है, और यहाँ पर रैंडी ऑर्टन Roman Reigns से ये कहते हैं कि भैया रोमन तो स्मैश कहता रहता है कि तूने जॉन सीना को स्मैश करके रख दिया, लेकिन तू भी ये बात जानता है कि जॉन सीना तेरे से 100 गुना नहीं बल्कि 10 गुना ज्यादा बेहतरीन सुपरस्टार है। तो भाई ये कुछ बातें रैंडी ऑर्टन कहते हुए नजर आते हैं। होता है कि जो स्मैकडाउन खत्म होता है तो जो फैंस है वो जॉन सीना को एक बार फिर से ट्रेंड करवाते हुए नजर आते हैं और बताते हैं किस तरीके से जॉन सीना WWE के अंदर एक तगड़े वाले सुपरस्टार रहे हैं और फिर रैंडी ऑर्टन को पूरे तरीके से यहाँ पर मिलता है सपोर्ट। काफी सारे लोग रैंडी ऑर्टन और जो जॉन सीना की दोस्ती उसके बारे में भी करते हैं बात। तो भाई ये वो कुछ चीजें जो कि जॉन सीना के साथ होती है रिसेंटली स्मैकडाउन के शो के खत्म होने के बाद। अब देखो मेरे हिसाब से काफी जल्दी जॉन सीना एक बार फिर से वापस आने वाले, देखना मजा ये भी होगा क्या जो WWE वो जॉन सीना को बुक करेगी एक बार फिर से रोमन के साथ फ्यूड में, क्या फिर जो जॉन सीना किसी और वे में WWE के अंदर वापस आएंगे। वेल चीजें काफी इंटरेस्टिंग होने वाली, लेकिन मुझे लगा ये कुछ बातें जो कि आपको बतानी चाहिए सीना के बाद में किस तरीके जो फैंस हैं वो सीना को ट्रेंड करवाते हुए नजर आते हैं। बाय the way आज की जो हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल अपडेट है वो इस बार हमारे Roman Reigns के बारे में जुड़ी है, लेकिन जैसा मैंने कहा वीडियो की स्टार्टिंग में कि दुनिया का सबसे बड़ा पता सवाल क्या है, स्मैकडाउन के खत्म होने के बाद क्या जो WWE है अब वो बुक करेगी Riddle versus Roman Reigns for undisputed championship. Riddle ने लगातार रिंग के अंदर काफी अच्छे वे में इंप्रूव किया है और अगर मैं बात करूं Roman Reigns के बारे में तो उनका गॉड मोड तो WWE के अंदर ऑलरेडी एक्टिवेटेड है, लेकिन रिसेंट टाइम में या फिर स्मैकडाउन के शो के खत्म होने के बाद इसको लेकर कुछ बड़ी अपडेट्स आती हैं सामने, कुछ स्पेकुलेशन आती है सामने और बताया जा रहा है करंटली जो WWE है किसी भी बड़े प्रीमियम लाइव इवेंट के लिए, किसी भी बड़े स्टेडियम शो के लिए रोमन वर्सेस रिडल प्लान नहीं कर रही है। इवन यहाँ पर एक आइडिया बताया जा रहा है वो ये कि जो WWE है शायद अगर उन्हें रोमन वर्सेस रैंडी ऑर्टन का जो मैच है वो money inthe bank के लिए प्लान करना है, सभी जानते हैं हेल इन अ सेल के प्रीमियम लाइव इवेंट में अब Roman Reigns कंपीट नहीं करेंगे, तो अगर आने वाला जो टैग टीम टाइटल, सॉरी कौन सा मैच है, हाँ tag team title unification match, इसके अंदर Roman Reigns अटैक भी करते हैं आर के ब्रो के ऊपर आके, तब भी ये जो फ्यूड है इन दोनों का शुरू होने वाला है money inthe bank 2022 को लेकर। यानी कि कुल मिला के यहाँ पर मेरा कहने का मतलब ये कि जो WWE है अगर वो Roman versus Randy Orton build करना चाहेगी तब जाके शायद आपको बीच में एक स्मैकडाउन के शो के अंदर Roman Reigns VS RIDDLE का एक मैच या फिर कुछ ना कुछ चीजें दिखाई दे। यानी कि मान लो अगर जो रैंडी ऑर्टन है पहले उनका फ्यूड नहीं होता है, लेकिन सपोज करोगे जो WWE एक मैच कंफर्म करती है स्मैकडाउन के शो के अंदर, जो कि काफी मुश्किल है ऐसे सोचना, लेकिन ना रोमन वर्सेस रिडल कंफर्म होता है या फिर जो Roman Reigns है वो ब्रूटल वे में रिडल के ऊपर अटैक करते हैं, तब जाके आपको इनके फ्यूड के अंदर एक बार शायद आमने सामने रिडल और रोमन आते हुए नजर आए। लेकिन अगर मैं कहूँ कोई बड़े प्रीमियम लाइव इवेंट के अंदर money inthe bank के अंदर या फिर किसी भी आने वाले शो में WWE प्लान करेगी तो शायद इसका चांस काफी कम है। अच्छा यहाँ पर एक चांस ये बन सकता है अगर जो WWE है वो समर स्लैम 2000 2022 के लिए रोमन वर्सेस कोडी रोड्स का फ्यूड बिल्ड नहीं करती है, वो चाहती है Randy Orton versus Roman Reigns का मैच। हाँ भैया, तब आप सोच सकते हो कि money inthe bank 2022 में रोमन वर्सेस रिडल का मैच होगा। आई मीन मैच कुछ इस तरीके से होने वाला है कि रोमन इतने बुरे तरीके से कुटाई करने वाले हैं हमारे रिडल की कि जो रैंडी ऑर्टन खुद मजबूर होंगे और चैलेंज करेंगे Roman Reigns को समर स्लैम 2022 के शो के लिए। Well for sure in future जो रिडल का फ्यूचर है वो काफी ब्राइट और आने वाले टाइम में उनको लेकर कुछ बड़े मैचेस होंगे जिसमें फॉर श्योर ये वाला मैच भी शामिल होने वाला है। लेकिन करंटली अगर देखा जाए तो WWE के पास एज सच कोई प्लान नहीं है। अब बस देखना ये होगा कि WWE Roman versus Orton SummerSlam के लिए प्लान करती है तो क्या रिडल वर्सेस रोमन का जो मैच है वो MITB 2022 में होगा या फिर नहीं। वेल देखा जाए तो इस मैच के लिए मैं तो काफी एक्साइटेड हूँ। बाय the way आज की वाली वीडियो बस यहीं तक थी। अगर ये वाली वीडियो पसंद आई है तो फटाफट से कर देना नीचे वीडियो को लाइक। आप में से कितने लोग देखना चाहेंगे रोमन वर्सेस रिडल का मैच? साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना चैनल को, प्लस बेल नोटिफिकेशन को कर देना ऑन। मिलता हूं आपसे आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ही ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.